गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो आप लोगों को जैसे पता है मेरा पैर फ्रैक्चर हो गया, चार पांच जगह से हड्डी टूट गया। तो अभी सुबह उठी है तो मैंने मैंने वॉश करके मुँह हाथ धोकर फिर मैंने नाश्ता किया, चाय पिया और एकाएक मेरा पैर कैसे फ्रैक्चर हुआ आप लोग पूछ रहे थे। तो क्या कहें, मैं जा रही थी और वो जो क्या कहता है लकड़ी था उसमें पैर फंसा और बहुत ज़ोर से ईंटा पर गिर गई, पैर घूम गया, बस मेरा पैर टूट गया। तो इस तरह मेरा पैर फ्रैक्चर हो गया। अरे बाबू को देखिए खेल रहा है, बाबू खेल रहा है। तो मेरा पैर देखिए कितना फ्रैक्चर हो गया, देखिए कितना ज़्यादा फ्रैक्चर हो गया। अब मेरा डॉक्टर साहब बोले हैं आज मेरा आठ दिन हुआ है, तो डॉक्टर साहब बोले हैं इसको पाँव को ऐसे ऐसे चलाने के लिए, ऐसे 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 चला रहे हैं पाँव। देखिए पाँव को चला रहे हैं, देख रहे हैं मेरा पाँव ठीक है अभी, यहाँ तक पूरा बैंडेज बना हुआ है। और लोग एक्सरे देख सकते हैं, उधर साइड मेरा उधर एक्सरे है, एक्सरे किधर रखा गया। एक्सरे में चार जगह मेरा पैर टूटा हुआ। तो, तो जा रही थी, मेरा पैर फिसल गया और लकड़ी से पैर फंस गया और मैं गिर गई ईंटा पर, और इस वजह से मेरा तीन चार जगह से पैर डैमेज हो गया। तो डॉक्टर साहब ने बोला कि दस दिन आपको कच्चा प्लास्टर करेंगे क्योंकि स्वेलिंग हो गया है और स्वेलिंग ख़त्म हो जाएगा तो फिर पक्का पकड़ा प्लास्टर करा करेंगे। तो स्वेलिंग तभी कम लग रहा है, अभी आठ दिन हो गया, तो दो दिन का इंतज़ार करना होगा। मैं हम्म, पापा आ रहे हैं, पापा आ रहे हैं, तो दस दिन का इंतज़ार का है। तो वो मेरा बेटा था तो बोले पापा आ रहे हैं। आई बाबू को देखिए, उसको तो कोई मतलब ही नहीं। मम्मी क्या हुआ बाबू, मम्मी क्या हुआ पता नहीं, उसको कुछ मतलब। तो इस तरह से अब आज आज आठ दिन हो गए तो दो दिन और है, फिर दो दिन के बाद जाएंगे तो फिर मेरा पक्का प्लास्टर करेगा, एक कच्चा प्लास्टर हटा देगा डॉक्टर साहब, हटा देंगे। तो फिर पक्के प्लास्टर के बाद में तो फिर डॉक्टर साहब क्या बोलते हैं नहीं बोलते हैं। तो इस तरह अभी उतना परेशानी नहीं, अब थोड़ा बहुत परेशानी होता ही है, इसीलिए पैर फ्रैक्चर पड़ने पर डरे नहीं, बल्कि हिम्मत से काम लें। अरे दुख मुसीबत आते रहता है, जब इंसान है शरीर है तो थोड़ा होता ही रहता है, हो सकता है इससे बड़ा दुख आता है जो टल गया है ना। तो उसके लिए भी शुक्रिया अदा करना चाहिए भगवान का, खुदा का, कि हमें बड़े अनहोनी से बचाया ना, छोटा अनहोनी दिया। तो इसके लिए आपको घबराना नहीं चाहिए।
देखिए, खुदा या भगवान बहुत बड़ा है ना, वो सबके लिए सोचता है, सब इंसान के लिए सोचता है। और जो ही होता है सब अच्छा ही होता है, अच्छे के लिए ही होता है। मेरे ने कल नेल पॉलिश लगाया, कपड़ा भी चेंज किया, ऐसा दो सूट है। ए, ए, एक ही कलर के दो सूट है ना अच्छा लग रहा है। तो एक चेंज को क्या ये मैंने पहन लिया और बाल में भी थोड़ा तेल लगा लिया और बिंदी साट लिया। तो मैं यही कहती हूँ कि आप लोग टेंशन ना लें, अगर कभी आपके साथ ऐसा कुछ हादसा हो तो संयम से काम लें, सब सही हो जाता है। हर दुख का इलाज है और दुख आता है तो जाता भी है है ना। इसके लिए आप लोग घबराइए ना, ठीक है। मैं दवा ववा खा लेती हूँ, ये एक गिलास दूध, डॉक्टर ने कहा है रोज़ एक गिलास दूध पीने, दो अंडा और दवा खाने। तो सुबह शाम एक गिलास दूध पीती हूँ, दो अंडा खाती हूँ, देसी अंडा मंगाया मैंने, देसी अंडा खाती हूँ और दूध पीती हूँ। तो इस तरह मेरा समय गुजरता है। कल परसों जाऊँगी मैं डॉक्टर के पास। Thank you, okay bye.